हैलो गाईज, माई नेम इज लखन एंड आई लव नेचर दोस्तो आज मैं नील गाय के बारे में एक ऐसी जानकारी देने जा रहा हूँ जो साइथ आपको अच्छी लगे और जो प्रकर्ती प्रेमी है उनको बहुत अच्छी लगे दोस्तो मैं आपको बताना चाओता हूँ कि जंगल की अंदर जंगल में रहने वाली नील गाय और भार खेतों में खुले में रहने वाली गाय में क्या फरक है दोनों मैं से कौन सी बहतर है और कौन सी अच्छी जिन्दगी जीती है तो दोस्तो फिलीज अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर करना है अब लेकर चलता हूँ मैं जंगल में आपको आप ले जंगल वाली जो नील गाय जो होती है या हिरड भी लगा सकते हूँ आप इनको देखोगे ये उतनी जादा क्लीन और पर्फेक्ट और तंद्रूस्त नहीं होती दोस्तो जितनी खेतों में रहने वाली होती है अब आपके सामने एक ऐसी नील गाय है जो बिल्कुल ही जंगल के अंदर है आप इसको देखोगे ये ज़्यादा मस्त भी नहीं है अब मैं लेके चलता हूँ खेतों में अब ये खेतों की नील गाय है ये बिल्कुल आपको देखोगे विशे खुले मेदानों में रहना पसंद करती है जंगल के बज़ाए लेकिन जब किसान बगाते हैं तो जंगल मों चले जाती है लेकिन ये जो जंगलवाड़े हैं इनके सरीर पर आपको जैसे लंबे-लंबे घाव के निशान जो बाद में सही हो जाते हैं या फिर ये बिल्कुल अकिला पर निन में अकिला रहना पसंद करते हैं अब देख सकते हो इध दूसर में इधर है जब कि आप ने देखा है जो खेतों रहते हैं जितने भी रहते है नीलगा है उसके शरीर पर इतने सारे निशान को होते है तो उसका कारण है जंगे में पेडों के साथ रहना है इसको पेटों में जाता है जहाबारे जहाडी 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 आख़ाइं से कठभष जाते हैं या फिर कुछ जानवर चंगल में छिपके उपर आकरमन कर जाते हैं क्योंकि एक ऐसा जानवर है यह कुत्ते से भी डरके बख जाता है यानि पूरे जुंड़ पर एक कुत्ता आकर्मन करें तो यह उसका सामना करने के बजाए यह तितर भीतर हो जाता है और यह से वीडियो तो मैं आपको कितने अफलोड कर रखेंगे कुत्ते इनको बहुत दू दोला कर गाहल करता हुआ है अब दोस्तों यह नीलगाय के जो वीडियो में आपको अफलोड करता हूं यह सारे के सारे वीडियो राजस्तान से हैं बहुत सारे लोगों का कुश्ण भी आता है कि यार इतने सारे वीडियो कहां से लाते हो तो दोस्तों राजस्तान में आपक प्लीज दोस्तों वीडियो अच्छा लगाओ तो लाइक और शेयर ज़रूर करना